योग अगर आसन के रूप में जोड़ेंगे तो केवल शरीर को स्वस्थ करने के लिए है, पर अगर हम अध्यात्म के रूप में योग को, संबोधि साधना को अगर हम जोड़ रहे हैं तो आप सीधा अपने आप के मित्र बन रहे हैं, खुद के खुद फ्रेंड बन रहे हैं, खुद के ओर अपनी अंगुली उठा रहे हैं। और मंदिर बाहर हैं, एक मंदिर तुम्हारे पास है और वो है तुम्हारे अपनी ही आत्मा का मंदिर। और यहाँ पर ज्ञानी हमसे कहते हैं, जो स्वरूप, सब बोलो, जो स्वरूप समझे बिना पाया दुख अनंत, समझाया सो पद नमो श्री सदगुरु भगवंत। मैं पहला नमन उन्हें करता हूं जिन्होंने मुझे मेरा निज स्वरूप समझाया। पहला नमन किसे? उसे जिन्होंने मुझे अपने आप को दिखाया। कबीर की वाणी है कि गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपकी जो गोविंद दियो बताए। गोविंद बाद में धोख लगाएंगे, पहले गुरु को धोख लगा लेंगे, क्योंकि उनके जरिए ही हम तुम तक पहुंचे हैं। तो पहला नमन उन्हें है, उस सदगुरु की शक्ति को पहला नमन है जिन्होंने मुझे आकर के और मेरा निजत्व का बोध प्रदान किया। यहां दुनिया में कई लोग ऐसे हैं जो सूखे ज्ञानी और पंडित बन करके अपना जीवन जी रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो केवल जड़वादी क्रियाकांडी बन रहे हैं। तो वे समझते हैं वो जो क्रियाकांड कर रहे हैं वो दुनिया के सबसे बड़े ज्ञानी और भगवान वही हैं। और जो ज्ञानी बने हुए हैं पंडित, वो समझते हैं कि वो ही दुनिया के सबसे बड़े जानकार हैं। अच्छा व्यंग्य किया है यहां पर, और व्यंग्य करते हुए कहा है कि कई क्रिया जड़ हो रहे शुष्क ज्ञानी कुछ एक, हमको मारक मोक्ष का करुणा उपजय देख, बाह्य क्रिया में रच पचे अंतर भेदन कोय, मार्ग ज्ञान निषेध ते वहां क्रिया जड़ होय। यहां पर अनेक लोग ऐसे हैं जो केवल सूखे ज्ञानी बने हुए हैं। क्या है सूखे ज्ञानी? जरा बताओ, ऐसा पेड़ क्या कहलाएगा जो सूखा हुआ है? ठूंठ।
तो जो लोग केवल ज्ञानी बनकर घूमते हैं, पंडित बनकर घूमते हैं, ऐसे ठूठ लोगों के लिए ही तो कभी ये सुनने को मिला था कि ढाई आकर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। केवल पंडित बनने से क्या होगा, जिसको अभी तक ढाई आखर प्रेम के भी नहीं आते, जिसको अभी तक प्यार से जीना और बोलना नहीं आता, वो आदमी अगर पंडित बन भी गया तो किस काम का? मैंने कहा है ज्ञान का पहला चरण है इंफॉर्मेशन और ज्ञान का दूसरा चरण है नॉलेज। दोनों में जमीन आसमान का अंतर। हम्म इंफॉर्मेशन तो बताती है कि एक और एक दो होते हैं, पर ज्ञान बताता है कि एक सधे तो सब सधे, एक अकेला सद गया तो सब चीजें अपने आप सद गई। यहां हम भूले हुए हैं, क्योंकि जिन लोगों ने अपने आप को क्रियाकांडी बना लिया वो समझते हैं बस दो समय ये काम कर लो हो गए हम धार्मिक, एक समय वहां चले जाओ हो गए हम धार्मिक, लगा लिया तिलक हो गए हम धार्मिक, मुंह पर कपड़ा बांध लिया हो गए हम धार्मिक। केवल क्रियाकांड आदमी को नहीं तारता। तो तारता कौन है? जहां सदाचार भी हो और सदज्ञान भी हो, वहां पर मुक्ति की नौका तैयार होती है। नंबर एक, सदाचार भी और सदज्ञान भी, ये दोनों के बीच में जब दोस्ती होती है तभी इंसान के लिए भव सागर से पार लगने की नौका तैयार होती है। क्या है पहला? सदाचार, और दूसरा क्या है? सदज्ञान। अकेला सदाचार भी काम का नहीं और अकेला सदज्ञान भी काम का नहीं। जो मेरे जीवन में है वो मेरी जबान में भी हो, और जो मेरी जुबान में है वो मेरे आचार में भी हो। कथनी और करनी एक हो। हम भूले हुए हैं। कभी एक शेरनी ने बच्चे को जन्म दिया था, पर जैसा कि हो सकता है कि शेरनी ने बच्चे को जन्म दिया और जन्म देने के साथ ही शेरनी की मृत्यु हो गई। पहले जमाने में ऐसा होता भी था, हमारी माताओं और बहनों के भी डिलीवरी होती थी, तो डिलीवरी के समय में आज तो काफ़ी औषधियां और काफ़ी संसाधन उपलब्ध हैं, इसलिए मृत्यु की दर बहुत कम हो गई है। पहले मृत्यु की दर बहुत ज़्यादा थी। तो डिलीवरी के समय में अक्सर महिलाओं की मृत्यु हो जाती थी। इसीलिए हमारे बाप दादाओं के एक बाप दादा के दो दो तीन तीन चार चार शादियां हो चुकी होती।
शेरनी की मृत्यु हो गई। अब शेरनी का बच्चा अकेला रह गया। अचानक उधर से एक भेड़ों के टोले का गुजरना हुआ। शेरनी का बच्चा ए ए ए ए कर रहा था। पता नहीं किसी भेड़ को तरस आ गई, उसने अपनी छाती का दूध उसे पिला दिया। तय है, दो माताएँ हैं, एक जन्म देने वाली और एक पालन करने वाली। सो वो शेरनी का बच्चा उस भेड़नी का दूध पीकर भेड़ के साथ ही घूमने लग गया। और जो चरवाहा था उसे भी लगा कि ठीक है, शेरनी मर तो गई है, इसका बच्चा मेरे भेड़ों के साथ पल रहा है तो ठीक है। पर हुआ ये, धीरे धीरे वो शेरनी का बच्चा जो वास्तव में शेर था बड़ा होने लगा, पर भेड़ों के साथ रहकर वो भी क्या बन गया, भेड़ बन गया। भाई जिनके साथ रहोगे उनका असर तो आएगा ही आएगा। शेरों के साथ रहोगे तो शेर बनोगे और भेड़ों के साथ रहोगे तो भेड़ बनोगे। पुजारी के साथ रहोगे तो पूजा के भाव जगेंगे और चोर डाकुओं के साथ रहोगे तो आज नहीं तो कल जेल तक जाना पड़ेगा। ये तो साथ तो अपना असर देता ही देता है। काजल की कोठरी में जो जाए तो अक्कल आए कि ना आए पर रंग तो उसका लग जाए। तो भेड़ों के साथ रहकर वो शेर का बच्चा भी भेड़ बन गया। और जैसे भेड़ें मिमियाया करती थी, मैं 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 मैं, वैसे ही वो वो शेर का बच्चा थोड़ा बड़ा होने लगा, भेड़ों के साइज का हो गया। एक दिन एक शेर ने दूर से भेड़ों के समूह को देखा और जैसे ही गौर से देखा तो देख करके चौंक पड़ा कि उन भेड़ों के झुंड के बीच में एक शेर भी है। वो चौंका, अरे ये, ये दुनिया कैसे बदल गई कि कोई शेर भेड़ बन गया। उसे लगा मैं कहीं, मैं कहीं भ्रम में तो नहीं हूं। तो जोर से चिल्लाया, हम्म, और शेर ने जैसे ही दहाड़ लगाई कि सारी भेड़ें भाग गई। और जब सारी भेड़ें भागने लगी तो वो शेर का बच्चा भी, वो मिनी लायन भी उनके साथ साथ भागने लगा। अब तो शेर पूरा चकराया, ये क्या माजरा है, ये हो क्या गया।
अब तो वो उनके पीछे पीछे दौड़ा, उसे लगा कि मुझे अपने इस जात को सुधारना पड़ेगा, ये जो शेर की जात है मुझे इसे सुधारना पड़ेगा, ये भेड़ बन गया है, अपने आप को भूल बैठा है, आखिर हुआ क्या होगा। वो दौड़ता हुआ गया और जंप लगाया और उस शेरनुमा भेड़ उसे पकड़ा। वो करने लगा ए ए ए ए, बोले घट काहे का ए ए कर रहा है तू, शेर का बच्चा और ये मैं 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 कर रहा है। बोले तू शेर है शेर। उसने कहा हूं हूं मैं तो भेड़ हूं भेड़। वो झट से उसकी गर्दन पकड़ी, उसने दबोचा और लेकर आया नदी के किनारे। बोले देख इस पानी में झांक कर देख, इस पानी में झांक कर देख। नदी के पास, सरोवर के पास लेकर आया और कहा कि झांक के देख और मुझसे अपना पहचान कर तो पता चलेगा कि मैं और तू एक है या नहीं है। उसने सरोवर में झांका। पानी भी आईना होता है अगर निर्मल हो तो, पानी भी दर्पण होता है अगर निर्मल हो तो, मन भी मंदिर होता है अगर निर्मल हो तो। तो उसने पानी में झांका और भेड़ के रूप में वो जो शेर था उसने देखा, हाँ बिल्कुल मैं तो वही हूं, वही हूं। बोले तू अब पहचान गया वही हूं? बोले हाँ सो हम, मैं वही हूं। क्या हूं? सो हम, मैं वही हूं। सब बोलिए सो हम, सो हम, सो हम। इंसान के सामने पहला प्रश्न है को हम, मैं कौन हूं? और तब उस शेर ने उसे पहचान दिला दी, सो हम, मैं वही हूं। और ये जैसे ही पहचान दिलाई कि वो शेर नुमा जो भेड़ बना हुआ था उसने पहचान लिया मैं वास्तव में कौन हूं। शेर ने कहा लगा ये मिमियाना छोड़, लगा एक दहाड़। और जैसे ही उसने शेर की तरह दहाड़ लगाई पूरा जंगल गूंज चुका था, क्योंकि वो शेर तो फिर भी बूढ़ा था, मेरे जैसा था, फिर भी बूढ़ा था, पर वो छोटा शेर तो युवा था, जैसे शांति प्रिय जी है ना, वो वैसे युवा था। और इस बार जब उसने दहाड़ लगाई तो पूरा जंगल गूंज उठा। और तब आज उसने पहचान पाली, मैं वो हूं, सो हम शिवो हम, मैं वो हूं। आज उसने अपने आप में जान लिया कि चिदानंद रूपम शिवो हम, शिवो हम। आज उसने पहचान लिया कि मैं वास्तव में कौन हूं, ओम अरहम। आज उसने पहचान लिया कि मैं आत्मा हूं। सदगुरु कौन है? शेर। सदगुरु कौन है? शेर।
खुद अपने आप से एक दिन में एक बार ही सही, महीने में एक बार ही सही, अरे जीवन में भी केवल एक बार अपने आप से कह देना कि I am lion, मैं शेर हूं, मैं तुम लोगों के साथ हूं, इसलिए हूं क्योंकि मैं भूल बैठा हूं अपने आप को, मैंने खो दिया है अपने आप को। मैंने इन पांच सात लोग जिसको मैं समाज, परिवार, घर, कुटुंब का नाम देता हूं, मैंने इनके बीच अपने आप को खो दिया है। कल शाम को ही एक शिविरार्थी, एक साधक भाई अपनी जेब में छुपके से उन्होंने मोबाइल छिपा लिया था। मैंने कहा मोबाइल का क्या करेंगे? बोले पोते का फोन आता है तो मोबाइल से बात करूंगा। हमने खो दिया है अपने आप को। किन में? इन पोता पोती। ये मकड़ जाल बड़े गजब के होते हैं, ये मकड़ जाल फैलते चले जाते हैं। पहले पत्नी के नाम पर फैला, फिर बच्चों के नाम पर फैला, अब ये पोता पोती के नाम पर फैल गया, अब मैं पड़दादा बन गया तो सोने की सीढ़ी के नाम पर फैल गया। ये फैलता चला जा रहा है और आदमी समंदर से एक बूंद भर होता चला जा रहा है। ज्ञानी कहते हैं जागो, न केवल ज्ञानी बनो, न क्रियाकांडी बनो, अपने आप को सदज्ञानी और सदाचारी बनाओ। और ऐसा करने के लिए, खुद को जगाने के लिए सबसे बड़ी जो शक्ति है उसका नाम है सदगुरु। क्या नाम है? बोल लो, जबान मीठी होगी। क्या नाम है? सदगुरु। दुनिया में तीन तरह के गुरु होते हैं। पहला है कुगुरु, दूसरा है शिक्षा गुरु और तीसरा है सदगुरु। पहला है कुगुरु, दूसरा है शिक्षा गुरु और तीसरा है सदगुरु। कौन है कुगुरु? जो कि दिव्य पथ पर तो आ चुका है लेकिन अपना जीवन गलत तरीके से जीता है और लोगों का भी गलत तरीके से इस्तेमाल करता है, वो व्यक्ति होता है कुगुरु। कु शब्द ही अपने आप में जैसे दृष्टि कुदृष्टि, वैसे गुरु कुगुरु। मैं कुगुरु पर ज्यादा नहीं बोलूंगा, पर मैं ये जरूर कह दूंगा कुगुरु से बचो, पर शिक्षा गुरु का जरूर सम्मान करो, क्योंकि उनके कारण हमें साक्षरता मिली, उनके कारण इंफॉर्मेशन ही सही हमारी बुद्धि को परिपक्व बनने में मदद मिली। शिक्षा गुरु बुद्धि को परिपक्व करते हैं, पर सदगुरु बुद्धि को परिष्कृत करते हैं। शिक्षा गुरु क्या करते हैं? बुद्धि को परिपक्व बनाते हैं, पर सदगुरु बुद्धि को परिष्कृत करते हैं। बस इसीलिए सदगुरु का महत्व है, और कोई फर्क नहीं है शिक्षा गुरु और सदगुरु में। पर यह भली भांति पता है, परिपक्व होना प्रौढ़ अवस्था है, परिपक्व होना सिर पर सफेद बाल उग जाना है, पर परिष्कृत होना जीवन का कल्याण है, जीवन का उद्धार है, आत्मा का मोक्ष है। तो यह ज्ञानी हमसे कहते हैं कि सदगुरु की शरण में जाओ, सदगुरु हमें पार लगाते हैं। सदगुरु उस शिल्पकार की तरह होते हैं जो पत्थर को पत्थर नहीं रहने देते, बल्कि पत्थर को भी पूजनीय प्रतिमा बना देते हैं। सदगुरु उस मांझी की तरह होते हैं जो हमारी जिंदगी को इस पार सड़ने नहीं देते, बल्कि उस पार हमें पहुंचा देते हैं। सदगुरु उस सूरज और चांद की तरह होते हैं जो दिन में हमारे जीवन में उजाला करते हैं तो रात को भी रोशन, रोशनी से भर देते हैं। सदगुरु का सानिध्य, सदगुरु का शरण जीवों को पार लगाता है। बिना सदगुरु के सानिध्य के किसी भी जीवन का परिष्कार नहीं होता। हाँ, सदगुरु का सानिध्य मिल जाए तो कल तक जो व्यक्ति अंगुलीमाल डाकू बना हुआ था, रोजाना लोगों की अंगुलियां काट काट कर और उनकी माला पहना करता था, वही अंगुलीमाल डाकू जब किसी सदगुरु की संगत पा लेता है तो डाकू नहीं रहता, वही डाकू बदलकर भिक्षु बन जाता है और तब वह बुद्ध का अनुयायी बनता है। सदगुरु का सानिध्य पाकर उनकी संगत से, याद कीजिए उस चंड कौशिक को जो कि सर्प की योनि में है, पर महावीर की संगत मिली, महावीर की दृष्टि पड़ी। सदगुरु की तो दृष्टि ही काफी है, नजर ही काफी है। और महावीर की दृष्टि पड़ी, वो चंड कौशिक बदल गया और चंड कौशिक भद्र कौशिक बन गया। सांप की योनि में भी वो श्रावक और संत जीवन का मालिक बन गया। हम्म, सदगुरु मिले, सदगुरु मिले तो रत्नाकर डाकू महर्षि वाल्मीकि बने। ये सदगुरु काम करते हैं। जिनको भी लगता है उनका बेटा बिगड़ा हुआ, उनकी बेटी बदचलन हो गई, उनके घर में अमुक व्यक्ति खोटा सिक्का साबित हो गया। आपसे अगर काम नहीं बन रहा, उसे किसी सदगुरु के सानिध्य में ले जाना शुरू कर दो। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। रसरी आवत जात तैसिल पर पड़त निशान, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान। सदगुरु के पास जाते जाते अपने आप लोहा लोहा नहीं रहता, वो लोहा भी बदलकर सोना बन जाया करता है। मेरे प्रभु, सदगुरु का सानिध्य व्यक्ति को तारता है। पहले अतीत में भी अनेक लोग तिरे हैं, आज भी अनेक लोग तिर रहे हैं। सदगुरु मिले तो कल तक जो कलिंग के युद्ध का विजेता बना हुआ था सम्राट अशोक, एक सदगुरु की संगत मिल गई तो वो सम्राट पैदा हो गया जिस पर सारी अहिंसा और करुणा को भी नाज है, सारे भारतवर्ष को जिस पर गौरव है कि जिसने युद्धों का त्याग किया। पूरी दुनिया मिल जाती तब भी अशोक को नहीं बदल सकती थी, पर एक अकेली शक्ति है जिसका नाम है सदगुरु, वो उसने अशोक को बदल डाला। हम्म? चंद्रगुप्त मौर्य ठेठ बिहार से युद्ध करते करते आगे बढ़े होंगे, ठेठ उत्तर प्रदेश से युद्ध करते करते आगे बढ़े होंगे, दक्षिण भारत तक युद्ध करते चले गए। और माना जाता है वो भारत के पहले ऐसे सम्राट हुए जिसने पूरे भारत पर विजय प्राप्त की थी। पर दक्षिण भारत तक पहुंचते पहुंचते वहां पर वो एक जैन आचार्य के संपर्क में आए और जैन आचार्य ने उनका जीवन इतना बदल डाला, इतना बदल डाला कि वो सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य जैन मुनि बनते हैं, जैन आचार्य बनते हैं और श्रवण बेलगोला में संथारा ग्रहण करते हुए, समाधि मरण ग्रहण करते हुए अपने पार्थिव शरीर का त्याग करते हैं। जिए पहले तो राजा बनकर जिए और जब त्याग दिया तो राजर्षि और ब्रह्मर्षि बनकर के अपने आप को मोक्ष पद का, सिद्ध पद का अधिकारी बना डाला। ये काम करता है सदगुरु का तत्व। इसलिए सदगुरु से बढ़कर कोई शास्त्र नहीं होता, सदगुरु से बढ़कर कोई पंथ नहीं होता, सदगुरु से बढ़कर कोई आज्ञा नहीं होती। जीवन में जब जब भी लगे सदगुरु का सानिध्य मिल गया, बाकी सब जंजाल छोड़ देना, क्योंकि वो एक अकेली ऐसी ताकत है जो हमें बदल सकती है। काग पलट गुरु हंसा किन्हे, दिन ही नाम निशानी, हंसा पहुंचे सुख सागर में, मुक्ति भरे जहां पानी। कौवे को भी हंस बनाने की जो ताकत रखते हैं उसका नाम है सदगुरु।
जन्म जन्म के पुण्य के उपरांत ही सदगुरु का सानिध्य मिलता है। जन्म जन्म के पुण्य के बाद, जन्म जन्म की साधना के बाद किसी एक सदगुरु का सानिध्य मिलता है। सदगुरु कौन? आत्मज्ञान समदर्शिता विचरे उदय प्रयोग, अपूर्व वाणी परम श्रुत सदगुरु लक्षण योग। कौन है सदगुरु? तो कहते हैं आत्मज्ञान। पहला सद्गुण क्या? सदगुरु की पहचान क्या? तो ज्ञानी कहते हैं पहली पहचान, पहला उनका लक्षण है, पहला है आत्मज्ञान, वो आत्मज्ञानी हो। दूसरा समदर्शिता, वो समदर्शी हो। गरीब, अमीर, स्त्री, पुरुष, बच्चा, बड़ा, इन सारे भेदों को जिसने हटा दिया है, गोरा, काला, अमुक धर्म का, अमुक परंपरा का, जिसकी दृष्टि समदर्शी बन गई है, जो इन सारे भेदों से ऊपर उठ चुका है। तीसरी विशेषता, विचरे उदय प्रयोग, तो जैसा उसके जीवन में उदय काल है वो वैसा अपना जीवन जी रहा है। वो अपनी ओर से कोई आग्रह दुराग्रह नहीं रखता, जो मेरे प्रारब्ध में है मेरे जीवन में वैसा होता चला जाए। वो आत्मज्ञानी जानता है कि मेरे जन्म जन्म के कर्म मेरे साथ संचित हैं, उनमें से जैसा मेरे उदय में आ रहा है मैं वैसा वैसा अपना जीवन जीता चला जाऊंगा। तो विचरे उदय प्रयोग अपूर्व वाणी परम श्रुत। सदगुरु का चौथा लक्षण है अपूर्व वाणी, उनकी वाणी अद्भुत अद्भुत, अपूर्व अपूर्व अपूर्व। और पांचवा है परम श्रुत। चौथा लक्षण है अपूर्व वाणी जो हो कल्याणी। और पांचवा गुण है परम श्रुत, अर्थात वो परम ज्ञानी हो, वो शास्त्रों का जानकार हो, जो शास्त्रों के रहस्य को समझता हो। तो सदगुरु के ये लक्षण हैं। हम सदगुरु यानी शेर जो भेड़ को बदलने की ताकत रखते हैं, हमें अपने जीवन के रूपांतरण के लिए, काया को पलटने के लिए, कौवे को हंस में बनाने के लिए सदगुरु की शरण चाहिए। सदगुरु की शरण में जाओ, सदगुरु की आज्ञा का पालन करो, सदगुरु का सम्मान करो, सदगुरु की वाणी को जन जन तक प्रसारित करो। कुल मिलाकर के हमें अध्यात्म की तरफ ले जाने के लिए, अध्यात्म की तरफ अंतर्मुखी बनाने के लिए सदगुरु एक जादुई चिराग का काम करेगा। सदगुरु हमारे लिए एक ऐसे सूर्य का काम करेगा जो हमें पहचान दे। अपदीपो भव, अपने दीप तुम खुद बनो। ये आत्म सिद्धि शास्त्र हम सबका मंगल करे, हम सबका कल्याण करे और हमें हमारी पहचान दिलाने में मदद करे।